Okay guys, now we are going to start chapter 9 algebraic expressions and identities. तो एक्सप्रेशन होता क्या है, ये कुछ एग्जांपल्स हैं। एक्सप्रेशन बनता है, कुछ वेरिएबल पार्ट होता है उसके अंदर, कुछ कांस्टेंट पार्ट होता है, कुछ वेरिएबल प्लस कांस्टेंट यानी मल्टीप्लाई के फॉर्म में होता है। जैसे यहाँ पे देखिए फोर कांस्टेंट है, एक्स एंड वाई वेरिएबल हैं, तीनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो इस तरह से वेरिएबल और कांस्टेंट पार्ट का कॉम्बिनेशन जो होता है उसको अपन एक्सप्रेशन कहते हैं या फिर Algebraic एक्सप्रेशन कहते हैं। तो थोड़ा सा और डिटेल में चलते हैं इसके। कुछ और टर्मिनोलॉजीज़ हैं जो आपको मालूम होनी चाहिए, जैसे टर्म्स क्या होती हैं, फैक्टर्स क्या होते हैं, कोफिशिएंट्स क्या होते हैं। टर्म्स कैसे आइडेंटिफाई की जाती है एक Algebraic एक्सप्रेशन में। जब भी आपको प्लस या माइनस मिलता है तो नेक्स्ट टर्म स्टार्ट होती है। तो यहाँ पे देखिए फोर एक्स ये एक टर्म है, उसके बाद मुझे प्लस मिला, प्लस के बाद नेक्स्ट टर्म यानी फाइव, तो यहाँ पे कितने टर्म्स हो गई, दो टर्म्स हो गए। अब यहाँ पे देखिए सेवन एक्स वाई ये एक टर्म है, उसके बाद माइनस मिला तो दूसरी टर्म क्या है, ये मेरी दूसरी टर्म है। तो जैसे ही प्लस या माइनस मिलता है मेरी वो दूसरी टर्म मानी जाती है। तो इस तरह से मैं नंबर ऑफ टर्म्स काउंट कर सकता हूँ एक Algebraic एक्सप्रेशन में। अब आते हैं फैक्टर्स क्या होते हैं। एक कोई टर्म बनती है उसको अगर अपन ब्रेक करेंगे तो उसके फैक्टर्स बना सकते हैं अपन। जैसे यहाँ पे टर्म थी फोर एक्स, फोर एक्स को अगर मैं ब्रेक करूँगा तो फोर इंटू एक्स लिखूँगा, तो फैक्टर्स क्या हो गए, एक फैक्टर है फोर, एक फैक्टर है एक्स, क्योंकि फोर और एक्स से मल्टीप्लाई करके फोर एक्स बना है। उसी तरीके से सेवन एक्स वाई ये एक टर्म है, इस टर्म को अगर मैं ब्रेक करूँगा तो इसके फैक्टर्स क्या होंगे, seven x and y. Reason seven x y का मतलब है seven into x into y, तो फैक्टर्स हैं इसके सेवन एक्स एंड वाई, तो ये फैक्टर्स हो गए। अब कोएफिशिएंट क्या होते हैं? कोएफिशिएंट कांस्टेंट पार्ट जो वेरिएबल के साथ अवेलेबल होता है उसे अपन कोएफिशिएंट कहते हैं। फॉर एग्जांपल फोर एक्स एक टर्म है, इस टर्म के अंदर वेरिएबल पार्ट एक्स है, इस वेरिएबल पार्ट के साथ कांस्टेंट पार्ट क्या है, फोर है, तो फोर एक्स का कोएफिशिएंट है। क्लियर है? अब देखिए यहाँ पे seven x y, variable part क्या है, एक्स वाई, इसके साथ कांस्टेंट पार्ट क्या है, सेवन, तो एक्स वाई का कोएफिशिएंट क्या है, सेवन है। ओके, नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी है मोनोमियल, बाइनोमियल एंड पॉलिनोमियल। तो मोनोमियल, बाइनोमियल और एक ट्राइनोमियल भी होता है, और उसके बाद डायरेक्ट पॉलिनोमियल बोल सकते हैं। अब ये किस बेसिस पे नाम दिए हुए हैं, ये सारे पॉलिनोमियल्स ही हैं, ठीक है, या फिर ऐसे कहें कि Algebraic expressions हैं। तो मोनोमियल में क्या स्पेशलिटी होती है, मोनोमियल में होती है एक टर्म। जैसे देखिए यहाँ पे फोर एक्स स्क्वायर, यहाँ पे कोई भी प्लस या माइनस आप देख ही नहीं सकते, ये एक अपने आप में सिंगल एक्सप्रेशन है विथ वन टर्म। नेक्स्ट देखिए थ्री एक्स वाई, ये भी एक सिंगल एक्सप्रेशन है विथ सिंगल टर्म।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी एक टर्म है, यहाँ पे भी एक ही टर्म है, यहाँ पे भी एक ही टर्म है, यहाँ पे भी एक ही टर्म है और यहाँ पे भी एक ही टर्म है। तो इस तरह से ऐसे Algebraic एक्सप्रेशन जिसमें सिंगल टर्म होती है उसे अपन मोनोमियल बोलते हैं। अब बाइनोमियल देखिए, बाइनोमियल में दो टर्म्स होते हैं, बाई मीन्स टू। तो बाइनोमियल में दो टर्म्स होती है, तो देखिए यहाँ पे एक एग्जांपल दिया हुआ है, फर्स्ट टर्म ए है, सेकंड टर्म बी है, तो दो टर्म्स हैं। और आइडेंटिफाई कैसे किया मैंने, बीच में प्लस का साइन आया इसलिए नेक्स्ट टर्म स्टार्ट हो गई। पहले ए देखा, फिर एक प्लस का साइन मिला, that means next term start होने वाली है, तो A and B are my two terms. अब यहाँ पे देखिए फोर एल एक टर्म है, फिर प्लस का साइन है, दैट मीन्स नेक्स्ट टर्म अब आएगी, तो फाइव एम जो है वो नेक्स्ट टर्म है। तो यहाँ पे भी दो टर्म्स हैं, तो ये भी एक बाइनोमियल है। अब एक टर्म ये है, फिर प्लस का साइन है, फिर दूसरी टर्म ये है, ये भी बाइनोमियल है। यहाँ पे देखिए एक टर्म ये है, फिर माइनस का साइन है, तो दूसरी टर्म ये है। और माइनस का जो साइन होता है वो टर्म के अंदर इंक्लूड होता है, तो इसीलिए मैंने सर्किल इस तरह से बनाया। प्लस वाले के केस में मैं सिर्फ इस तरह से बना रहा था। रीज़न, प्लस वाले के केस में अगर मैं प्लस साइन इंक्लूड भी करता हूँ तो भी एक ही बात है, और नहीं भी करता हूँ तो भी एक ही बात है। क्यों? क्योंकि अगर मैं कोई भी साइन नहीं लगाता हूँ तो बाय डिफ़ॉल्ट प्लस साइन माना जाता है। अगर मैं इसको इस तरह से लिखूँगा तो भी सही है, और सिर्फ फाइव एम लिखूँगा तो भी सही है, क्योंकि जस्ट फाइव एम लिखता हूँ तो वो प्लस फाइव एम ही माना जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ये एक टर्म है, फिर माइनस मिला तो ये दूसरी टर्म है, तो ये बाइनोमियल हो गया। अब trinomial, trino means three, tri means three, तो ट्राइनोमियल मतलब ऐसा Algebraic एक्सप्रेशन जिसके अंदर तीन टर्म्स होती हैं। तो तीन टर्म्स देखिए यहाँ पे, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तीन टर्म्स हैं। नेक्स्ट वाले में देखिए फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, ये तीन टर्म्स हैं। और इसके नेक्स्ट में देखिए ये फर्स्ट टर्म है, ये सेकंड टर्म है और ये थर्ड टर्म है। तो ऐसा Algebraic एक्सप्रेशन जिसके अंदर तीन टर्म्स होती हैं उसे अपन ट्राइनोमियल बोलते हैं। अब पॉलिनोमियल, ये ऊपर जितने भी एग्जाम्पल हैं ये सब पॉलिनोमियल के एग्जाम्पल्स हैं, यानी पॉलिनोमियल सुपर सेट है। पॉली मीन्स मैनी, तो जितने भी एग्जाम्पल्स हैं, चाहे उसमें वन टर्म है, चाहे टू टर्म है, चाहे थ्री टर्म है, चाहे फोर टर्म है, चाहे फाइव टर्म है, चाहे सेवन एट नाइन, कितने भी टर्म्स हैं, all are called polynomial. Monomial, binomial, trinomial ये स्पेसिफिक पॉलिनोमियल्स हैं, यानी उसके सबसेट हैं। यानी मोनोमियल ऐसा पॉलिनोमियल है जिसमें एक टर्म है, बाइनोमियल ऐसा पॉलिनोमियल है जिसमें दो टर्म है, ट्राइनोमियल ऐसा पॉलिनोमियल है जिसमें तीन टर्म्स हैं, बट पॉलिनोमियल सब है। अब आता है like terms and unlike terms. ये कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और ये कंसेप्ट आपको अगर क्लियर है तो ये वाला चैप्टर बड़ा स्मूथली निकल जाएगा।
तो देखिए लाइक टर्म्स क्या होती हैं। कोई भी नंबर ऐड या सब्ट्रैक्ट किया जा सकता है, बट अगर उसके साथ कोई वेरिएबल पार्ट आ जाए तो ऐड या सब्ट्रैक्ट करते वक्त अपने को देखना होता है कि क्या ये अलाउ है या नहीं है मैथमेटिकली। और वो कैसे देखते हैं? वो इस तरह से देखा जाता है कि आप लाइक टर्म्स को ही ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, अनलाइक टर्म्स को आप ऐड या सब्ट्रैक्ट आपस में नहीं कर सकते। मल्टीप्लाई आप लाइक एंड अनलाइक टर्म दोनों को कर सकते हैं, बट ऐड या सब्ट्रैक्ट करते वक्त आपको लाइक टर्म्स ही आपस में ऐड होंगी और लाइक टर्म्स ही आपस में सब्ट्रैक्ट होंगी। तो देखिए लाइक टर्म्स कैसे आइडेंटिफाई की जाती है। जो वेरिएबल पार्ट है अगर वो सेम है दोनों में तो वो लाइक टर्म्स है। यहाँ पे ये देखिए, ये जो तीनों टर्म्स हैं ये लाइक टर्म्स हैं। कैसे? तीनों में वेरिएबल पार्ट क्या है? यहाँ पे वेरिएबल पार्ट एक्स है, यहाँ पे वेरिएबल पार्ट एक्स है, यहाँ पे वेरिएबल पार्ट एक्स है, यानी वेरिएबल पार्ट तीनों में सेम है, दैट मीन्स ये लाइक टर्म्स है। अब देखिए फाइव एक्स स्क्वायर, इसके साथ इसकी और कोई लाइक टर्म्स आपको दिख रही है? यहाँ पे देखिए माइनस नाइन एक्स स्क्वायर, इन दोनों में एक्स स्क्वायर वेरिएबल पार्ट है। क्लियर है? तो दोनों का वेरिएबल पार्ट सेम है, दैट मीन्स ये ऐड या सब्ट्रैक्ट हो सकती हैं। अब बोलोगे आप कि यहाँ पे देखिए सर ये इसके साथ लाइक क्यों नहीं है, यहाँ पे भी एक्स है, यहाँ पे भी एक्स है, थोड़ा सा डिफरेंस है, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है। जो वेरिएबल पार्ट है वो एग्जैक्टली सेम होना चाहिए, एक्स स्क्वायर है तो दूसरे में भी एक्स स्क्वायर होना चाहिए, ठीक है। तो अब देखिए सेवन वाई का लाइक टर्म ढूंढते हैं, यहाँ पे कोई है? सेवन वाई का कोई भी लाइक टर्म नहीं है, क्योंकि ऐसा कोई भी Algebraic Expression नहीं है जिसके अंदर वेरिएबल पार्ट वाई हो। अब देखिए सेवन एक्स वाई का लाइक टर्म ढूंढते हैं, तो ये देखिए माइनस फाइव वाई एक्स, ये दोनों लाइक टर्म्स हैं। अब लाइक टर्म्स क्यों है? आप बोलेंगे देखिए सर यहाँ पे एक्स वाई है, वहाँ पे वाई एक्स है, तो मल्टीप्लाई में आगे पीछे लिखने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो आप देखेंगे वेरिएबल पार्ट एकदम सेम है उस हिसाब से। कैसे? यहाँ पे एक्स है, वहाँ पे भी एक्स अवेलेबल है, यहाँ पे वाई है, वहाँ पे भी वाई अवेलेबल है, तो यहाँ पे एक्स वाई है, वहाँ पे वाई एक्स है, आगे पीछे लिखा हुआ है, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। चाहिए तो आप इसको माइनस फाइव एक्स वाई भी लिख सकते हैं, तो यानी ये दोनों भी लाइक टर्म्स हैं। अब वाई स्क्वायर वाला देखिए, कोई और टर्म है जिसमें वाई स्क्वायर आ रहा है? नहीं है, यानी इसकी कोई दूसरी लाइक टर्म एग्जिस्ट नहीं करती। तो ये कंसेप्ट है लाइक टर्म्स का, यानी वेरिएबल पार्ट एग्जैक्टली वैसा का वैसा होना चाहिए इंक्लूडिंग पावर्स। तो अब अपन ने जब लाइक टर्म्स और अनलाइक टर्म्स समझ लिया है तो अब अपन उसको अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करेंगे? मैंने आपको बताया था कि लाइक टर्म्स ही आपस में ऐड या सब्ट्रैक्ट हो सकती हैं, अनलाइक टर्म्स आप ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। क्लियर है? तो पिक करते हैं एग्जाम्पल नंबर वन। ओके, एग्जाम्पल वन देखिए, बुक में ऐड या सब्ट्रैक्ट करने का जो तरीका दिया हुआ है हम लोग वो प्रेफर नहीं करेंगे, अपन दूसरे तरीके से करेंगे, ठीक है। लेट्स सी, देखिए कैसे करेंगे। बुक वाला ये तरीका, इसका मतलब ये नहीं है कि गलत है, बट उस सेकंड वाली अप्रोच जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो थोड़ी सी ज़्यादा बेटर है। तो लेट्स सी, ये बुक वाला आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक एक Algebraic Expression है, फिर कॉमा, फिर दूसरा, फिर ये तीसरा, इन तीनों को ऐड करना है। तो ऊपर पहला लिख लिया, नीचे दूसरा लिख लिया और फिर तीसरा लिख लिया। और लिखते वक्त स्पेशल क्या ध्यान दिया गया, लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म लिखी गई है। देखिए वाई जेड वाला पार्ट वाई जेड के नीचे है, जेड एक्स वाला पार्ट जेड एक्स के नीचे है, एक्स वाई वाला पार्ट एक्स वाई के नीचे है, और यहाँ पे भी देखिए जेड एक्स वाला पार्ट जेड एक्स के नीचे है, और इनके लिए कोई और लाइक टर्म्स अवेलेबल नहीं है, तो ऊपर नीचे इनके कुछ नहीं है। तो इस अप्रोच से ना करके अपन दूसरी अप्रोच पिक करते हैं, तो वो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले ये बुक वाली अप्रोच मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है, but we will not discuss this in much detail. तो देखिए सबसे पहले जिन टर्म्स को ऐड करना है वो टर्म्स लिख लीजिए। तो देखिए इन टर्म्स को मुझे ऐड करना था, मैंने टर्म्स लिख ली। अब क्योंकि ऐड करना है तो बीच में प्लस का साइन लगा दिया। तो अब अगर मैं ब्रैकेट खोलूँगा तो पहली कोशिश मेरी क्या होगी, लाइक टर्म्स को एक जगह लेके आऊँ। तो पहले तो मैं नॉर्मल ब्रैकेट खोल देता हूँ, क्योंकि एकदम इनिशियल क्वेश्चन है तो मैं बहुत डिटेल में और छोटे-छोटे स्टेप्स के साथ कर रहा हूँ। फिर जब एक बार प्रैक्टिस में आ जाएगा तो अपन स्टेप्स स्किप करना स्टार्ट करेंगे, जो अपने को रिक्वायर्ड नहीं है वो अपन स्किप कर सकते हैं। जैसे अब यहाँ पे देखिए प्लस माइनस, तो ये वाला माइनस आएगा, माइनस थ्री एक्स जेड। और स्टेप्स कौन से स्किप करेंगे अपन, जैसे ब्रैकेट लगाना है, ये प्लस के केस में ब्रैकेट लगाना ज़रूरी नहीं होता। रीज़न, क्योंकि प्लस के केस में जब आप ब्रैकेट खोलते हैं तो एज इट इज़ जो ब्रैकेट के अंदर है वही आपको बाहर मिल जाता है, तो ब्रैकेट लगाइए या ना लगाइए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में ब्रैकेट्स में खोल चुका हूँ, तो नेक्स्ट स्टेप में लाइक टर्म्स एक साथ लेके आऊँगा। तो देखिए एक्स वाई, एक्स वाई और कहीं दिख रहा है मुझे, मैंने देखा यहाँ पे एक्स वाई है, तो इन दोनों टर्म्स को एक साथ लिखूंगा सबसे पहले। तो यहाँ पे लिख लिया मैंने seven x y minus two x y. Okay, next five y z. तो देखिए वाई जेड एक यहाँ पे है और कहीं आपको वाई जेड दिख रहा है, एक वाई जेड यहाँ पे है, तो इन दोनों टर्म्स को एक साथ लिख देता हूँ। अब देखिए जेड एक्स, एक जेड एक्स यहाँ पे है, एक जेड एक्स यहाँ पे है और एक जेड एक्स यहाँ पे भी है। ये जनरली नज़र में आता नहीं है, क्यों? क्योंकि एक्स जेड है, बट एक्स जेड हो या जेड एक्स हो एक ही बात है, तो ये भी लाइक टर्म माना जाएगा इनके लिए। तो ये हो गया minus three Z x plus nine Z x और फिर माइनस थ्री, इसको एक्स जेड की जगह जेड एक्स लिख सकते हैं, क्योंकि देखिए थ्री इंटू टू करूँ या टू इंटू थ्री करूँ कोई फ़र्क पड़ता है? कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो उसी तरीके से जेड इंटू एक्स करूँ या एक्स इंटू जेड करूँ, दोनों एक ही चीज़ है। तो अब देखिए मैं नीचे अंडरलाइन करता गया, और ये इसलिए किया मैंने ताकि कोई मिस ना हो जाए। तो अब मैंने चेक किया, एक तो ये वाला पोर्शन बच गया, तो ये वाला पोर्शन मैंने यहाँ पे लिख लिया, और एक ये वाला पोर्शन बच गया, ये वाला पोर्शन भी मैंने यहाँ पे लिख लिया।
इस तरह से सारे अंडरलाइन हो गए, दैट मीन्स सारे मैंने लिख लिए। आप चाहिए तो अंडरलाइन की जगह डॉट भी लगा सकते हैं, इस तरह से एक छोटा सा डॉट लगाते चलिए, तो इससे क्या होगा, वो दिखाई भी नहीं देगा और आपको मालूम भी चल जाएगा कि कौन सा आप लिख चुके हैं, कौन सा आप नहीं लिख चुके। तो इससे कोई भी मिस होने का चांस ख़त्म हो जाता है। अब देखिए ये दो लाइक टर्म्स हैं, इनको ऐड या सब्ट्रैक्ट किया जा सकता है। तो ये यहाँ पे seven x y minus two x y, यानी सब्ट्रैक्ट करना है। अब सब्ट्रैक्ट करना है तो आपको क्या करना है, जो न्यूमेरिकल पार्ट है उसमें से न्यूमेरिकल पार्ट सब्ट्रैक्ट करना है। Seven x y minus two x y होगा आपके पास five x y. Five x y क्यों, सेवन माइनस टू कितना होता है फाइव। तो आपने न्यूमेरिकल पार्ट में से न्यूमेरिकल पार्ट सब्ट्रैक्ट किया और variable part as it is रख दिया। और variable part as it is इसलिए रखा क्योंकि दोनों में वेरिएबल पार्ट सेम ही है। और अगर इसका आपको डिटेल रीज़न जानना है तो ये देखिए seven x y minus two x y, यहाँ पे दोनों में एक्स वाई कॉमन है। अगर मैं एक्स वाई कॉमन लेता हूँ तो इधर तो बचेगा सेवन और इधर बचेगा टू, क्लियर है। तो x y into seven minus two कितना हो गया फाइव। तो अब मल्टीप्लाई में तो आगे पीछे कर सकते हैं, तो ये हो गया फाइव एक्स वाई। तो इस तरह से ये फाइव एक्स वाई आया। और वैसे आपको याद रखना है तो जब भी लाइक टर्म्स ऐड या सब्ट्रैक्ट होती हैं तो आपको जो न्यूमेरिकल पार्ट है उसका वो ऐड या सब्ट्रैक्ट करना है। अब नेक्स्ट देखिए, इन दोनों को ऐड या सब्ट्रैक्ट करना है तो देखिए फाइव प्लस फोर करेंगे नाइन आएगा, तो nine y z. Again detail में देखते हैं इस वाले को भी, देखिए five y z plus four y z, तो y z y z common लेंगे, तो वाई जेड कॉमन लेंगे तो एक तरफ बचा फाइव एक तरफ बचा फोर, तो फाइव प्लस फोर हो जाएगा नाइन, तो नाइन इंटू वाई जेड यानी नाइन वाई जेड, ठीक है। तो इस तरह से अब ये वाला देखिए minus three z x plus nine, तो देखिए माइनस थ्री प्लस नाइन ये आपको देगा प्लस सिक्स, तो ये हो जाएगा plus six z x. Detail में देखना है तो देखिए minus three z x plus nine z x, तो जेड एक्स कॉमन लीजिए, तो जेड एक्स कॉमन लिया तो इधर आ गया माइनस थ्री, इधर आ गया प्लस नाइन, तो जेड एक्स क्या हो गया प्लस नाइन माइनस थ्री यानी नाइन माइनस थ्री यानी सिक्स, ठीक है। तो ये हो गया सिक्स जेड एक्स। तो इस तरह से ये डिटेल स्टेप है, बट अपन डायरेक्ट क्या करेंगे और डायरेक्ट कैसे करेंगे, जो वेरिएबल पार्ट है एज इट इज़ रखेंगे, न्यूमेरिकल पार्ट पे ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। अब देखिए ये जेड एक्स एक और अवेलेबल है यहाँ पे, तो पहले मैंने दो को ऐड किया, अब यहाँ पे इसको इस तरह से लिख देता हूँ। तो देखिए six z x minus three z x, तो ये देखिए सिक्स माइनस थ्री मुझे देगा थ्री, तो अगर मैं इनको एक साथ करता तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट थ्री जेड एक्स लिख सकता हूँ। कैसे देखिए माइनस थ्री था, नाइन था, माइनस थ्री था, तो ये सारा माइनस थ्री और नाइन, ठीक है, इसने मुझे दिया सिक्स और फिर सिक्स माइनस थ्री ने मुझे दिया थ्री, तो इसलिए थ्री जेड एक्स। तो पहले मैंने दो को किया फिर उसके साथ एक और कर दिया, तो एक स्टेप और बढ़ जाएगा आपके केस में।
अब देखिए ये लाइक टर्म्स नहीं है तो ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकती, तो एज इट इज़ लिख देंगे। जो टर्म ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकती वो एज इट इज़ आ जाएगी। तो ये मेरा आंसर, और ये वही आंसर है जो बुक वाले का दूसरे वाले मेथड से आया था। तो आई विल सजेस्ट आप ये वाली अप्रोच फॉलो कीजिए कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त। ओके, अब एग्जाम्पल नंबर टू पिक करते हैं। अगेन एक बुक वाली अप्रोच है, वो आप देख सकते हैं, बट अपन किस तरह से करेंगे देखिए। Subtract this from this, from मतलब इस में से सब्ट्रैक्ट कीजिए, तो जिस में से सब्ट्रैक्ट करना है वो पहले आता है। For example subtract two from three, तो टू सब्ट्रैक्ट कीजिए थ्री में से, यानी थ्री माइनस टू, तो थ्री पहले आया, तो ये वाला पहले आएगा, तो इसको पहले लिख दिया seven x square minus four x y plus eight y square plus five x minus three y. अब जो सब्ट्रैक्ट करना है वो लिख दिया five x square minus four y square plus six y minus three. अब क्योंकि सब्ट्रैक्ट करना है तो बीच में माइनस का साइन लगा दिया। अब सब्ट्रैक्ट करते वक्त ब्रैकेट लगाना ज़रूरी है, कंपलसरी है। रीज़न, क्योंकि जब सब्ट्रैक्ट करते हैं और जब ब्रैकेट ओपन होता है तो अंदर वाले सारे साइन चेंज होते हैं। प्लस के केस में ऐसा नहीं होता, तो प्लस के केस में तो ब्रैकेट लगाइए या ना लगाइए, अंदर ब्रैकेट के जो है वही एज इट इज़ बाहर मिलेगा। बट क्योंकि माइनस के केस में ऐसा नहीं होता तो ब्रैकेट लगाना ज़रूरी होता है। तो अब ब्रैकेट्स खोलते हैं, देखिए तो देखिए फर्स्ट एक्सप्रेशन तो मैंने एज इट इज़ लिख दिया। अब जो नेक्स्ट एक्सप्रेशन है उसके अंदर के सारे साइन चेंज कर दूंगा। तो प्लस फाइव एक्स स्क्वायर था तो माइनस फाइव एक्स स्क्वायर हो गया, ये प्लस फोर वाई स्क्वायर हो गया, ये माइनस सिक्स वाई हो गया, ये प्लस थ्री हो गया, अंदर वाले सारे साइन चेंज हो गए। अब नेक्स्ट काम क्या है, लाइक टर्म्स को एक जगह लेके आना। तो देखिए एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर, तो seven x square minus five x square. अब देखिए एक्स वाई, एक्स वाई वाली और कोई टर्म है, कोई भी टर्म नहीं है, तो इसको एज इट इज़ लिख देंगे क्योंकि इसके साथ कोई दूसरी लाइक टर्म नहीं है। अब देखिए वाई स्क्वायर, इधर भी एक वाई स्क्वायर है, तो plus eight y square plus four y square. और उसके बाद देखिए फाइव एक्स, एक्स वाली और कोई टर्म है नहीं है, तो फाइव एक्स, फिर माइनस थ्री वाई, तो एक वाई की टर्म यहाँ पे, एक वाई की टर्म यहाँ पे है, तो हो जाएगा minus three y minus six y. और फिर अंडरलाइन जो भी हो चुके हैं वो चेक करते जाइए, लास्ट में थ्री बचा है तो ये जो बचा वाला पोर्शन है वो भी लिख दीजिए। अब देखिए लाइक टर्म्स को ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो ये दोनों लाइक टर्म्स हैं, तो सेवन माइनस फाइव करेंगे तो ये आएगा टू, यानी टू एक्स स्क्वायर। यहाँ पे देखिए इसके साथ कोई भी लाइक टर्म नहीं है तो इसको एज इट इज़ लिख देंगे। यहाँ पे देखिए ये लाइक टर्म्स हैं तो एट प्लस फोर कितना होता है ट्वेल्व, तो हो जाएगा ट्वेल्व वाई स्क्वायर।
अब देखिए फाइव एक्स के साथ कोई भी लाइक टर्म नहीं है तो five x as it is लिख दिया। अब minus three y minus six y दोनों लाइक टर्म्स हैं, तो देखिए माइनस थ्री माइनस सिक्स ये आपको देगा माइनस नाइन, तो ये हो गया माइनस नाइन वाई, और फिर लास्ट में थ्री बचा तो ये आ गया थ्री। अब ये मेरा आंसर है। अब इस वाले आंसर को देखिए, बुक वाले आंसर से मैच कर लीजिए, एग्जैक्टली सेम है। तो I will suggest आप ये वाली अप्रोच पिक कीजिए, क्योंकि हाई क्लासेस में आपको यही वाली अप्रोच यूज़ करनी है, तो बेटर है कि अभी से इस वाली अप्रोच की प्रैक्टिस करते हुए चलें। ओके, अब स्टार्ट करते हैं exercise 9.1। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, identify the terms and their coefficients for each of the following expressions. तो एग्जाम्पल्स में अपन ने जैसे डिस्कस किया था, फर्स्ट पार्ट देखिए, एक टर्म यहाँ से लेके यहाँ तक, अब बीच में जब भी मुझे प्लस या माइनस मिलता है तो मेरी नेक्स्ट टर्म स्टार्ट हो जाती है, तो माइनस है तो ये मेरी नेक्स्ट टर्म। तो मेरे पास फर्स्ट वाले पार्ट में दो टर्म्स हैं, एक टर्म तो ये है और दूसरी टर्म ये है। अब इनके कोफिशिएंट, कोफिशिएंट होता है उस टर्म के अंदर कांस्टेंट पार्ट, तो कांस्टेंट पार्ट मीन्स 5 यहाँ पे कांस्टेंट है और यहाँ पे क्या कांस्टेंट पार्ट है, माइनस थ्री यहाँ पे कांस्टेंट पार्ट है, तो ये दोनों हो गए कोफिशिएंट्स। तो यहाँ पे ये तो हो गई टर्म्स और ये हो गए कोफिशिएंट्स। अब सेकंड वाला पार्ट देखिए, एक टर्म ये है, फिर प्लस मिला तो ये दूसरी टर्म हो गई, फिर प्लस मिला तो ये तीसरी टर्म हो गई, तो वन एक्स और एक्स स्क्वायर, मेरी तीन टर्म्स हो गई। अब इसमें जो भी कांस्टेंट पार्ट है, 1 के अंदर 1 खुद ही कांस्टेंट पार्ट है, एक्स के साथ कुछ भी कांस्टेंट पार्ट नहीं है तो बाय डिफॉल्ट 1 अपन इस तरह से लिख सकते हैं, तो इसका कोफिशिएंट भी 1, और यहाँ पे भी कुछ भी कांस्टेंट नहीं है तो 1 लिख सकते हैं, तो यहाँ पे भी 1, तो ये कोफिशिएंट्स हो गए। अब थर्ड वाला पार्ट देखिए, यहाँ से लेके यहाँ तक एक टर्म है, फिर माइनस मिला तो यहाँ से लेके यहाँ तक दूसरी टर्म और फिर ये तीसरी टर्म, तो टर्म्स क्या हो गई मेरी, तो ये मेरी तीन टर्म्स हो गई। अब इन तीन टर्म्स में जो जो कांस्टेंट पार्ट है वो कोफिशिएंट हो जाएगा। 4 यहाँ पे कांस्टेंट पार्ट है, माइनस फोर यहाँ पे कांस्टेंट पार्ट है, और जब कुछ नहीं है तो 1 बाय डिफॉल्ट, तो ये मेरे कोफिशिएंट्स हो गए उन टर्म्स के। और फोर्थ पार्ट देखिए, एक टर्म ये है, दूसरी टर्म ये है, तीसरी टर्म ये है, चौथी टर्म ये है, तो चार टर्म्स है मेरे पास, तो चारों टर्म्स लिख देता हूँ पहले, तो चारों टर्म्स लिख दी। अब इनमें जो भी कांस्टेंट पार्ट है वो कोफिशिएंट होगा, तो यहाँ पे 3 खुद ही कांस्टेंट है। अब यहाँ पे देखिए माइनस पी क्यू, तो इसको माइनस पी क्यू लिखूँ या माइनस वन पी क्यू लिखूँ, एक ही बात है। तो कांस्टेंट पार्ट क्या हुआ, माइनस वन हुआ, यहाँ पे 1 कुछ भी नहीं है तो 1, और अगेन यहाँ पे, यहाँ पे भी माइनस वन, तो ये मेरे कोफिशिएंट्स हो गए। अब फिफ्थ वाला पार्ट देखिए, यहाँ से लेके यहाँ तक ये सेकंड टर्म और फिर ये थर्ड टर्म, तो टर्म्स लिख देता हूँ पहले। अब इनके साथ कांस्टेंट पार्ट है वो इनके कोफिशिएंट्स हो जाएंगे, तो यहाँ पे वन बाय टू, यहाँ पे भी वन बाय टू और यहाँ पे माइनस वन। अब सिक्स पार्ट देखिए, ये एक टर्म है, ये दूसरी टर्म है, ये तीसरी टर्म है। ओके, तो कांस्टेंट पार्ट्स क्या है यहाँ पे, 0.3 कांस्टेंट है, माइनस 0.6 कांस्टेंट है और 0.5 कांस्टेंट है। तो ये क्या हो गए, कोफिशिएंट्स हो गए। तो इस तरह से मैंने हर एक Algebraic Expression में पहले उसको टर्म्स में ब्रेक किया और फिर उन टर्म्स के कोफिशिएंट्स बता दिए। ओके, क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, classify the following polynomials as monomial, binomial and trinomial. तो मोनोमियल के लिए एम लिख देता हूँ, बाइनोमियल के लिए बी लिख देता हूँ और ट्राइनोमियल के लिए टी लिख देता हूँ। अब इसके आगे जो जो मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल है वो यहाँ पे आगे लिख दूंगा। तो सबसे पहले x plus y, x plus y में दो टर्म्स हैं, दो टर्म्स हैं मीन्स बाइनोमियल है। एक टर्म वाला मोनोमियल होता है, दो टर्म वाला बाइनोमियल और तीन टर्म वाला ट्राइनोमियल। तो x plus Y क्या हो गया, बाइनोमियल, तो बाइनोमियल के यहाँ पे लिख दिया। अब नेक्स्ट 1000, यहाँ पे एक ही टर्म है, that means monomial है, तो यहाँ पे लिख दिया। नेक्स्ट 1 2 3 4, चार टर्म्स है, तो ये ना मोनोमियल है, ना बाइनोमियल है, ना ट्राइनोमियल है, तो इसको एक और कंडीशन बना देते हैं अपन पॉलिनोमियल, तो इसको अपन पॉलिनोमियल के अगेंस्ट लिख देंगे। अब उसका नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे तीन टर्म्स हैं, तो ट्राइनोमियल में लिख दिया अपन ने इसको। अब उसका नेक्स्ट देखिए, दो टर्म्स हैं, तो कॉमा लगा के यहाँ पे बाइनोमियल में लिख दिया। अब उसके नेक्स्ट यहाँ पे, यहाँ पे भी तीन टर्म्स हैं, तो कॉमा लगा के यहाँ पे ट्राइनोमियल में लिख दिया इसको भी। अब यहाँ पे भी देखिए तीन टर्म्स हैं, तो ये भी ट्राइनोमियल है, तो यहाँ पे लिख दिया इसको। अब नेक्स्ट यहाँ पे दो टर्म्स हैं, अब देखिए यहाँ पे 1 2 3 4 टर्म्स हैं, 4 टर्म्स हैं, तो इसको भी पॉलिनोमियल में लिख देते हैं जो अपन ने एक्स्ट्रा कैटेगरी बनाई है। उसके बाद देखिए ये आपका मोनोमियल हो गया, ये आपका बाइनोमियल हो गया और लास्ट वाला ये भी आपका बाइनोमियल हो गया। तो इस तरह से मैंने इनको मोनोमियल, बाइनोमियल और ट्राइनोमियल में कैटेगरीज में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। और ये जो दो थे ये किसी भी कैटेगरी में फिट नहीं हो रहे थे, तो इसको मैंने पॉलिनोमियल की अलग से कैटेगरी बना के लिख दिया। या फिर आप एक स्टेटमेंट ऐसे भी लिख सकते हैं कि ये दोनों किसी भी कैटेगरी में फिट नहीं हो रहे। Okay guys, now we are going to be question number 3। देखिए पार्ट 1, मुझे एक्सप्रेशंस को ऐड करना है, तो सबसे पहले पहला एक्सप्रेशन लिख दिया मैंने। अब क्योंकि ऐड करना है तो प्लस का साइन लगाया और फिर दूसरा एक्सप्रेशन लिख दिया और फिर वापस प्लस का साइन लगाया और तीसरा एक्सप्रेशन लिख दिया। अब जनरली जब एक्सप्रेशंस लिखे जाते हैं ऐड या सब्ट्रैक्ट के लिए तो उनमें ब्रैकेट भी लगाया जाता है, बट ऐड के केस में ब्रैकेट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो आपका जो पहला स्टेप होगा वो कुछ इस तरह से होगा, ब्रैकेट लगा के। फिर नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करेंगे, इन ब्रैकेट्स को हटा देंगे। तो चाहिए तो डायरेक्ट इस वाले स्टेप से भी अपन स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि जनरली जब प्लस के केस में ब्रैकेट हटता है तो अंदर वाले टर्म्स पे कोई भी इम्पैक्ट नहीं आता, तो आप बिना ब्रैकेट लगाए भी एज it is लिख सकते हैं। अब उसके बाद नेक्स्ट जो काम रहेगा वो रहेगा लाइक टर्म्स को एक जगह लेके आना। तो देखिए ए बी, एक ए बी यहाँ पे है और एक ए बी यहाँ पे है, ये माइनस ए बी है, तो A B minus A B हो गया।
फिर माइनस बी सी, तो माइनस बी सी लिखा। अब बी सी वाला यहाँ पे एक और टर्म है तो ये है प्लस बी सी, फिर माइनस सी ए तो माइनस सी ए, फिर प्लस सी ए। तो सारी लाइक टर्म्स एक जगह आ गई। अब देखिए A B minus A B zero, minus B C plus B C zero, minus C A plus C A zero, ठीक है, और तीनों ज़ीरो जब ऐड होंगे तो आपको मिलेगा ज़ीरो। तो ये मेरा सॉल्यूशन। अब सेकंड वाला पार्ट देखिए, मैंने फर्स्ट एक्सप्रेशन लिख दिया और फिर प्लस लगाया, फिर सेकंड एक्सप्रेशन लिखूंगा और फिर वापस प्लस लगाया और थर्ड एक्सप्रेशन आएगा। तो इस तरह से मैंने एक्सप्रेशंस लिख दिए। अब लाइक टर्म्स को एक जगह लेके आना है मुझे। तो देखिए ए, एक और ए कहीं पे दिख रहा है, ये देखिए माइनस ए, फिर माइनस बी, फिर प्लस बी, फिर प्लस ए बी, और ए बी का और कोई टर्म दिख रहा है आपको? नहीं है। फिर माइनस सी, फिर प्लस सी, फिर बी सी, वो भी प्लस का, और फिर ए सी। तो इस तरह से मैंने लाइक टर्म्स को एक जगह लेके आ गया। अब देखिए A minus A zero, minus B plus B zero, minus C plus C zero. तो क्या बचा मेरे पास? ए बी बचा, बी सी बचा और ए सी बचा। तो यही मेरा फाइनल आंसर। ओके, अब क्वेश्चन थ्री का थर्ड पार्ट देखिए। यहाँ पे मेरे पास दो एक्सप्रेशन है, तो दोनों एक्सप्रेशन लिख दिए और बीच में प्लस का साइन लगा दिया। अब ये जो ब्रैकेट वाला पार्ट है, ये ब्रैकेट लगाऊं या ना लगाऊं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो आप लगा भी सकते हैं और नहीं भी लगा सकते हैं, क्योंकि जब नेक्स्ट स्टेप में आप ब्रैकेट ओपन करेंगे तो किसी भी टर्म पे कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा। तो इसलिए ब्रैकेट लगाइए या ना लगाइए, प्लस के केस में कोई फ़र्क नहीं पड़ता सब, बट सब्ट्रैक्शन के केस में लगाना ही होता है, ये स्पेशल आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में लाइक टर्म्स को एक जगह लेके आइए, two P square Q square minus three P square Q square, एक टर्म ये है, एक टर्म ये है, फिर माइनस थ्री पी क्यू और यहाँ पे प्लस सेवन पी क्यू और ये प्लस फोर प्लस फाइव। अब देखिए two minus three minus one, तो ये हो जाएगा minus P square Q square, minus three plus seven ये होता है फोर, तो ये हो जाएगा फोर पी क्यू, और फोर प्लस फाइव कितना होता है नाइन। तो ये मेरा फाइनल आंसर। ओके, अब फोर्थ पार्ट देखिए, यहाँ पे चार Algebraic Expressions हैं, तो चारों Algebraic Expressions मैंने लिख दिए और सबके बीच में प्लस का साइन लगा दिया क्योंकि ऐड करना है। अब नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या करूँगा, लाइक टर्म्स को एक जगह लेके आऊँगा। तो ये देखिए लाइक टर्म्स को मैं एक जगह लेके आ गया, L square plus L square, M square plus M square, N square plus N square. अब इनको ऐड कर दूंगा तो L square plus L square two L square, M square plus M square two M square और N square plus N square two N square. तो जब इनको ऐड करूँगा तो ये मेरा फाइनल आंसर, इन दोनों से ये, इन दोनों से ये, इन दोनों से ये, और ये तीनों टर्म्स एज इट इज़, क्योंकि कोई भी लाइक टर्म्स नहीं है तो ऐड या सब्ट्रैक्ट कुछ नहीं कर सकते। ओके, अब पिक करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट दिस फ्रॉम दिस, फ्रॉम दिस मतलब इस में से, तो जिस में से सब्ट्रैक्ट करना है वो पहले लिखा जाएगा और जो सब्ट्रैक्ट करना है वो बाद में लिखा जाएगा। तो जिस में से सब्ट्रैक्ट करना है वो मैंने पहले लिख दिया और फिर बाद में जो सब्ट्रैक्ट करना है वो लिखा। अब दोनों के बीच में माइनस का साइन लगा दिया। अब सब्ट्रैक्शन के केस में ब्रैकेट लगाना ज़रूरी होता है, क्योंकि सब्ट्रैक्शन के केस में जब ब्रैकेट ओपन होता है तो अंदर वाले सारे टर्म्स पे इम्पैक्ट आता है उसका। क्या इम्पैक्ट आता है? साइन उनके सबके चेंज होते हैं। तो देखिए स्टार्टिंग वाला जो ब्रैकेट है वो तो एज इट इज़ आ जाएगा, या फिर स्टार्टिंग वाले ब्रैकेट की जो टर्म्स हैं वो एज इट इज़ लिख दी जाएंगी। फिर जब नेक्स्ट ब्रैकेट की टर्म्स लिखी जाएंगी तो सबके साइन चेंज कर दिए जाएंगे। तो plus four a minus four a, minus seven a b plus seven a b, ये माइनस थ्री बी और ये माइनस ट्वेल्व। अब नेक्स्ट काम वही जो एडिशन में करते थे, लाइक टर्म्स एक जगह लेके आइए। देखिए ट्वेल्व ए और ये माइनस फोर ए, तो ये दो टर्म्स हो गई। फिर माइनस नाइन ए बी और ये प्लस सेवन ए बी, फिर प्लस फाइव बी, फिर माइनस थ्री बी, फिर माइनस थ्री माइनस ट्वेल्व, तो माइनस थ्री माइनस ट्वेल्व। अब देखिए ट्वेल्व माइनस फोर एट, तो ये हो गया eight a, minus nine plus seven, तो ये होगा माइनस टू, यानी minus two a b, five minus three two, तो ये हो जाएगा two b, minus three minus twelve, ये आपको देगा माइनस फिफ्टीन। तो ये मेरा आंसर। अब बी वाला पार्ट देखिए, ये सब्ट्रैक्ट करना है, इसमें से सब्ट्रैक्ट करना है, तो जिसमें से सब्ट्रैक्ट करना है वो पहले लिखेंगे। तो जिसमें से सब्ट्रैक्ट करना है वो मैंने लिख दिया। अब जो सब्ट्रैक्ट करना है वो लिख देते हैं। अब दोनों के बीच में माइनस का साइन लगा देते हैं क्योंकि सब्ट्रैक्ट करना है। अब ब्रैकेट ओपन करते हैं, तो जो पहला ब्रैकेट है उसके टर्म्स पे तो कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, तो एज इट इज़ लिख देते हैं। अब क्योंकि इस ब्रैकेट के बाहर माइनस है तो इस ब्रैकेट के अंदर के सभी टर्म्स के साइन चेंज हो जाएंगे। जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा, जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा। अब नेक्स्ट काम, लाइक टर्म्स को एक जगह लेके आना है। तो देखिए five x y, x y वाली और कोई टर्म यहाँ पे, तो माइनस थ्री एक्स वाई, फिर माइनस टू वाई जेड, फिर ये यहाँ पे देखिए वाई जेड, तो माइनस फाइव वाई जेड, फिर माइनस टू जेड एक्स, तो माइनस टू जेड एक्स और इधर से प्लस सेवन जेड एक्स। अब ये, ये टर्म बच गई तो ये लिख देते हैं टेन एक्स वाई जेड। अब देखिए फाइव माइनस थ्री टू, तो ये हो गया two x y, minus two minus five minus seven, तो ये हो गया minus seven y z, minus two plus seven, तो ये हो गया प्लस फाइव जेड एक्स, और फिर लास्ट में ten x y and z. तो ये मेरा फाइनल आंसर। ओके, अब सी पार्ट पिक करते हैं इसका। देखिए सी वाले पार्ट के अंदर मुझे जिसमें से सब्ट्रैक्ट करना था वो मैंने पहले लिख दिया यहाँ पे।
जो सब्ट्रैक्ट करना था वो बाद में लिख दिया और बीच में माइनस का साइन लगा दिया। अब नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या करूँगा, ब्रैकेट्स ओपन करूँगा। तो जब ब्रैकेट ओपन करूँगा तो इस ब्रैकेट के अंदर जितने भी टर्म्स हैं उनके सबके साइन चेंज हो जाएंगे। ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, इस तरह से। तो देखिए नेक्स्ट स्टेप में मैं ब्रैकेट ओपन कर देता हूँ जस्ट। तो ये मैंने ब्रैकेट ओपन कर दिया और अंदर वाले सारे साइन चेंज कर दिए। अब लाइक टर्म्स को एक जगह लेके आऊँगा। तो देखिए सबसे पहले 18 एक कांस्टेंट पार्ट है, इधर 10 एक कांस्टेंट पार्ट है, तो ये हो जाएगा 18 प्लस 10 माइनस थ्री पी, तो माइनस थ्री पी। अब पी वाला कोई पार्ट ढूंढिए इसमें कहाँ पे है, ये देखिए एट पी, तो यहाँ पे एट पी लिख दिया। अब नेक्स्ट क्यू वाला पार्ट माइनस इलेवन क्यू, इधर एक क्यू का पार्ट है तो माइनस सेवन क्यू। अब देखिए पी क्यू, तो यहाँ पे प्लस फाइव पी क्यू। अब पी क्यू का और कोई पार्ट है, देखिए यहाँ पे थ्री, तो ये प्लस थ्री पी क्यू। फिर देखिए पी क्यू स्क्वायर, तो minus two P Q square. देखिए पी क्यू स्क्वायर और कहीं आपको दिख रहा है, पी क्यू स्क्वायर यह यहाँ पे देखिए minus five P Q square. अब next five P square Q, P Q square और पी स्क्वायर क्यू दोनों में डिफरेंस है, तो दोनों अलग अलग टर्म्स हैं, तो फाइव पी स्क्वायर क्यू और ये यहाँ पे देखिए पी स्क्वायर क्यू, तो minus four P square Q. तो इस तरह से मैंने लाइक टर्म्स लिख दी। तो इस तरह से जब मैं अंडरलाइन कर लेता हूँ तो चाहिए तो आप एक डॉट भी बना सकते हैं, तो इससे क्या होता है कोई भी मिस होने का चांस फिनिश हो जाता है, क्योंकि मैंने चेक कर लिया सबके नीचे डॉट या फिर अंडरलाइन है, that means सारा लिख चुका हूँ मैं। अब देखिए 18 प्लस 10 28, ये माइनस थ्री प्लस एट, ये कितना देगा प्लस फाइव, यानी प्लस फाइव पी। ये आपको देगा माइनस एटीन क्यू, ये आपको देगा एट यानी एट पी क्यू, ये आपको देगा माइनस सेवन यानी minus seven P Q square, और फिर फाइव माइनस फोर ये आपको देगा वन यानी पी स्क्वायर क्यू। तो ये मेरा आंसर। बट आंसर लिखते वक्त एक चीज़ और ध्यान रखिए थोड़ा सा, जो हाइयर पावर्स हैं उनको पहले लिखने की हैबिट डालिए। तो चाहिए तो आंसर ये भी गलत नहीं है, बट बेटर हैबिट क्या है, जो हाइयर पावर्स हैं उनको पहले लिखें। तो देखिए पी स्क्वायर क्यू, फिर minus seven P Q square, फिर एट पी क्यू, फिर माइनस एटीन क्यू, फिर प्लस फाइव पी, फिर ट्वेंटी एट। तो इस सीक्वेंस में आप आंसर छोड़िए, पहले हाइयर पावर फिर धीरे धीरे डिक्रीजिंग वाली पावर। ओके, तो इसी के साथ ये एक्सरसाइज भी फिनिश होती है। अभी बहुत बेसिक चीज़ें हैं, अगर ये बेसिक्स आपके क्लियर रहेंगे तो आगे आने वाली एक्सरसाइज में आपको बहुत हेल्प मिलेगी, और आगे आने वाली जो एक्सरसाइजेज हैं वो हायर क्लास के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली लास्ट टू एक्सरसाइज। तो एकदम स्टार्टिंग से ही कंसेप्ट क्लियर करके चलिए ताकि लास्ट की एक्सरसाइज में आपको इशू ना आए।
और कहीं पे भी कोई दिक्कत आती है तो please let us know, we will try to help you out. Okay, see you in the next exercise.
Ramayoh Mentoring, make a difference. Hereby students can contact us for group and individual mentoring session. Our location is mentioned in video description. Others can contact us for online classes, online doubt clearing sessions, and for other online videos which are not publicly available on YouTube. Thank you.